ए हाय सभी को नमस्कार, मैं हूं Subhash, आप देख रहे हैं यूट्यूब का रिलेशनशिप दोस्त चैनल को। आज के इस वीडियो के माध्यम से मैं आपके साथ में डिस्कस करने वाला हूं ए रियल बॉयफ्रेंड के बारे में या किसी एक मेल पार्टनर के बारे में जो आपके साथ में रह रहा है। क्या वो सच में आपके प्रति जो आपको दिखाता है वो है या नहीं है? क्या वो सच में आपका एक रियल बॉयफ्रेंड है या आपका मेल पार्टनर है, या सिर्फ वो आपको यूज़ करने के लिए सर्टन टाइम सर्टन पीरियड के लिए आपको यूज़ कर रहा है। तो आज जो भी पॉइंट्स मैं आपको बताने वाला हूँ, इन पॉइंट्स को सुनने के बाद में आप एक डिसीजन मेकिंग स्टेज पे पहुँच जाओगे जहाँ पर आपको ये पता लग जाएगा कि वो पर्सन सच में आपकी तरफ है या सिर्फ और सिर्फ आपको बेवकूफ़ बनाने की कोशिश कर रहा है। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को Subscribe कर लीजिएगा और बाकी की चीज़ें आप सब जानते हो, लाइक कमेंट एंड ऑल। मैं चाहूँगा कि आप भी अपना एक्सपीरियंस इस कमेंट सेक्शन बॉक्स के माध्यम से हमारे साथ में शेयर करें। तो सबसे पहले इसमें आती है कि देखिए, जब भी कोई एक रियल पार्टनर होता है, जो मेल पार्टनर होता है, बेशक वो कभी भी आपको किसी भी वक्त कॉल करने के लिए कोई बहाना नहीं ढूंढेगा, वो कभी भी आपको कॉल कर देगा। और जैसे कि बहाने से मतलब है कोई रीज़न होना ना होना ज़रूरी नहीं है, बस वो कॉल कर देगा और आपसे पूछेगा और बताओ, मतलब जस्ट क्वाइट अपोजिट हो जाएगा कि कोई हमें कॉल करता है तो हम पूछेंगे ना कि भाई बताओ कैसे कॉल करा, लेकिन वहाँ पर आपको उससे पूछना पड़ेगा। माइट भी वो साइलेंट हो जाएगा, कुछ भी नहीं, लेकिन हाँ वो आपको टाइम टू टाइम इस तरह की कॉल्स देना बिल्कुल करता रहेगा। सुन के थोड़ा ऑड लगेगा कि ये तो कोई रीज़न नहीं हुआ, लेकिन ये रीज़न है, बहुत बड़ा रीज़न है। अगर आपको किसी के अंदर की सच्चाई देखनी है तो जो रीज़न आज मैं कंसिडर कर रहा हूँ उनको देखना पड़ेगा। कई बार हमें दिमाग से भी चीज़ें सोचनी पड़ेंगी। इससे अगला पॉइंट है, देखिए आपको बहुत ऑड लगती होगी सिचुएशन कि आपको हमेशा टेक्स्ट करते रहना। आप एक टेक्स्ट कर रहे हो, वो हो सकता है पांच टेक्स्ट कर दे, बार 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 आपके व्हाट्सएप भर देगा पूरा। लेकिन अगर वो सच में जेन्युइन है आपके लिए तभी इतना कर रहा है। लेकिन आप देखिएगा, नोटिस करके देखो, अगर आप जेन्युइन पर्सन के साथ में नहीं है तो आप उसको टेक्स्ट करोगे तब उसका एक जवाब आएगा हम, उसके बाद में चीज़ें उससे आगे बढ़ेंगी। लेकिन जनरली होना क्या चाहिए, इक्वलिटी मेंटेन होनी चाहिए। लेकिन अगर कोई पर्सन आपकी तरफ ज़्यादा इंक्लाइन है और आपको ज़्यादा या सच में दिल से चाहता है तो आपको बहुत बार टेक्स्ट करेगा। इक्का दुक्का एग्जाम्पल मैं नहीं कहूँगा, कुछ लोगों ने ऐसा करके भी सीख लिया है और लोगों को चलाने के लिए बहुत सारे काम करते हैं, लेकिन निन्यानवे परसेंट ऐसा ही होता है। जो सारे पॉइंट मैं बता रहा हूँ वही इसके उसमें आते हैं।
इसके बाद में अगर आप कहीं पर काम करते हो, उसके आसपास हो, तो वो मौके देखेगा कैसे भी करके आपको देख ले, देखने के बाद में अपना दिन स्टार्ट करे या कुछ भी करके आपके आसपास रहने की कोशिश करेगा, ताकि आपको भी फील हो सके कि वो है आपके पास में और उसको भी फील हो सके कि वो है आपके पास में। तो ये बहुत, इसको कई तरह से इस पॉइंट को आप देख सकते हो अपनी लाइफ में कि आपको ऑफिस में छोड़ देगा, ऑफिस से पिक कर लेगा, मतलब आपके आसपास रहने की कोशिश करेगा। इसके बाद में जो बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत बार लड़कियां इस पॉइंट को बहुत गलत तरीके से कंसिडर करती हैं, वो आपको आपसे अगर आप किसी लड़के की तरफ अट्रैक्ट हो रहे हो या लड़के की तरफ देख भी रहे हो, ज़्यादा बात कर रहे हो, माइट भी वो आपका फ्रेंड ही होगा या कोई भी होगा, उसको जलस फील होगी ही होगी। चाहे वो कई बार शो ना करे, लेकिन जब भी ऐसा कोई मोमेंट आएगा वो बिल्कुल शो कर देगा कि हाँ उसको उस पर्सन से, उस लड़के से जिससे आप बात करते हो वो जलस फील हो रही है। इसके बाद में वो ओवर प्रोटेक्टिव होगा आपको लेके, इतना प्रोटेक्टिव ऐसा नहीं करेगा, आपको खुली छूट नहीं दे देगा कि आप जाओ जैसे भी जाओगे, आपको प्रोटेक्ट करने की कोशिश करेगा एज पर जो भी टाइम होंगे। आपने बहुत सारे रिलेशन ऐसे भी देखे होंगे, हो सकता है वहाँ पे आपको बहुत सारा स्पेस तो मिल जाएगा, बहुत सारी ऐसी वजह मिल जाएंगी जिनको आप ऐसा महसूस कर सकते हो कि यहाँ पे मुझे बहुत आज़ादी है, लेकिन इस केस में अगर वो सच में आपके साथ पे हैं तो आपको बहुत प्रोटेक्ट करके रखना चाहेगा और ऐसा शो करेगा, शो नहीं करेगा, उसकी एक इनर फीलिंग रहेगी कि वो बहुत ओवर प्रोटेक्टिव है और आप उसको समझ जाओगे कि ये दिखाने के लिए कर रहा है या सच में है। और सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट जो आज के सारे पॉइंट्स का लास्ट पॉइंट है और मैं इसको सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट समझता हूँ, कि वह आपकी केयर करेगा, हर तरह से केयर करने की कोशिश करेगा जिस भी हिसाब से वो कर सकता है, और आपको उसके एक शब्द से लेके पूरे दिन के जो भी पूरे एक्शन हैं उसमें वो दिख जाएगा अगर वो सच में आपसे प्यार करता है या सच में वो आपके साथ में है। अगर भैया वो दूसरे हिसाब से दूसरे तरफ भी देख रहा है और दूसरे हिसाब से दूसरे हिसाब भी देख रहा है तो कुछ नहीं होने वाला। वो दिखा भी सकता है सारी चीज़ें, लेकिन जो जेन्युइनली आपके साथ में है वो आपकी केयर करेगा और हर तरह से करेगा। लेकिन ये जिम्मा आपका भी बनता है, सारी लड़कियां सुन लो, जैसे ये सारे पॉइंट बताए हैं एक परफेक्ट रिलेशन के लिए, ये कुछ समय के लिए, एक या दो दिन के लिए एंजॉय करने के लिए पॉइंट बहुत अच्छे लगते, लेकिन ऐसा भी ना हो कि आपने इतना एंजॉय कर लिया उसको बोर होने लगा कि ये तो समझती ही नहीं है मुझे, सिर्फ मैं ही एफर्ट डालता रहूँ इस रिलेशनशिप में, तो चला भी जाएगा।